जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू। आज स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army GK in Hindi and army running पर। तो दोस्तों, भारतीय सेना की तैयारी कर रहे सभी नौजवानों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आप तैयारी कर रहे होंगे बहुत अच्छे तरीके से, तो आपकी तैयारी कैसी चल रही है कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों। और जो लोग नई तैयारी में हैं, आजकल मतलब उनकी एज हुई है तो वो तैयारी कर रहे हैं भारतीय सेना में जाने की, तो दोस्तों आप चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना, ताकि दोस्तों यहाँ पर आप बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। साथ ही आपको अगर ओरिजिनल पेपर देख सक देखने हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं ओरिजिनल पेपर, तो कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ पर, तो आप देख सकते हैं। उसी लेवल से आप अपनी तैयारी करते रहिए। और जो तैयारी कर रहे हैं एग्ज़ाम की, जो आने वाले एग्ज़ाम हैं, तो आप भी ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। तो आज का जो वीडियो है दोस्तों, बायोलॉजी के क्वेश्चन है, इसमें 20 क्वेश्चन बायोलॉजी के हैं जो कि आपके army exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप तैयारी कर रहे हैं आर्मी जीडी की, खास करके army nursing assistant वालों के लिए बहुत अच्छा यहाँ पर मौका है दोस्तों। आप इसमें टेस्ट दीजिए अपना, और कितने क्वेश्चन आपके सही हो पाते हैं तो इसका भी आप अंदाज़ा लगाइए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और बायोलॉजी के क्वेश्चन यहाँ पर हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होगा। तो पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं दोस्तों अपनी स्क्रीन पर। तो पहला क्वेश्चन है, चेचक के प्रति टीकाकरण में समावेश किया जाता है हर जर्मों का, या फिर जीवित प्रतिरक्षियों का, या फिर दुर्बल जर्मों का, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, चेचक के प्रति टीकाकरण में समावेश किया जाता है दोस्तों जीवित प्रतिरक्षियों का। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा दोस्तों। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, अपने आंसर कमेंट करते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेचिस रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ है। पेचिस रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ है एंट अमीबा, ट्रिपेनोसोमा, या फिर अमीबा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है दोस्तों आपका एंट अमीबा। तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है आपका, आंखों की दूर दृष्टि की बीमारी किसके कारण होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। रेटिना के छोटा होने से, अगला ऑप्शन है आपका नेत्र गोलक के छोटा होने से, या फिर पुतली के फैलने से, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आंखों की दूर दृष्टि की बीमारी किसके कारण होती है? तो राइट आंसर है आपका नेत्र गोलक के छोटे होने से।
नेत्र गोलक के छोटे होने से दोस्तों आंखों की दूर दृष्टि की बीमारी होती है। तो दूर दृष्टि मतलब दूर का तो दिखाई देगा लेकिन नज़दीक का नहीं दिखाई देगा, तो ये है दूर दृष्टि। तो बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है? केला, हरी पत्तीदार सब्जियां, दूध या फिर सेब। सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है दोस्तों? तो घर में सभी कहते हैं कि आयरन मिलेगा तो हरी पत्तीदार सब्जियां खाओ, तो आपका राइट आंसर होगा दोस्तों हरी पत्तीदार सब्जियां। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में से रक्त आता है और दांत हिलने लगता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर ऑप्शन है आपके vitamin A, vitamin B, vitamin C या फिर विटामिन डी। तो ऑप्शन मैंने पढ़ लिए हैं दोस्तों, तो राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? आपका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, विटामिन सी की कमी के कारण दोस्तों मसूड़ों से रक्त आता है, दांत हिलने लगता है। और दोस्तों विटामिन सी की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो स्कर्वी। और विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है वो है एस्कॉर्बिक अम्ल। और विटामिन ए की कमी से रतौंधी, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी। तो ये भी आप याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी मद विटामिन है? कैरोटीन, इंसुलिन, रिबोफ्लेविन या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है आपका रिबोफ्लेविन, आपका ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर राइट है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आंसर आप करते जाइए कमेंट में। तो शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन का परिवहन, लोहा का उपयोग, रक्ताल्पता को रोकना या फिर जीवाणु को नष्ट करना। राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ऑक्सीजन का परिवहन। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन का परिवहन। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतया उसका रक्त का दाब घट जाता है, बदलता रहता है या फिर उतना ही रहता है या फिर बढ़ जाता है। दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा यहाँ पर घट जाता है। जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतया उसका रक्त का दाब घट जाता है। तो ऑप्शन है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जब वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो निम्न में कौन सा पदार्थ जमा होता है?
शरीर में वसा, रक्त में नत्र जनित अपशिष्ट पदार्थ या फिर रक्त में शर्करा या फिर शरीर में प्रोटीन। राइट आंसर है दोस्तों आपका रक्त में नत्र जनित अवशिष्ट पदार्थ। तो ऑप्शन बी आप याद रखें यहाँ पर, जब वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो कौन सा पदार्थ जमा हो जाता है? तो रक्त में नत्र जनित अपशिष्ट पदार्थ। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों कि नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव त्वचा का रंग बनता है। मानव त्वचा का रंग बनता है। ऑप्शन है आपके हीमोग्लोबिन से, मेलानिन से, एड्रेनालिन से या फिर इंसुलिन से। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, राइट आंसर होगा दोस्तों मेलानिन से। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट, यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी है और दूसरे हैं ओ, तो उनके बच्चे का संभावित रुधिर वर्ग होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ए या बी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, तो याद रखिएगा ऑप्शन ए। तो दोस्तों बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा ग्रंथि इंसुलिन निस्सारण के लिए उत्तरदायी है? तो ऑप्शन है आपके अग्न्याशय, पीनियल, थाइमस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सबसे महत्वपूर्ण ऑप्शन आपके हैं दोस्तों, तो ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा अग्न्याशय। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन निस्तारण के लिए उत्तरदायी है? अग्न्याशय आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? अल्फा कोशिका, बीटा कोशिका, तांत्रिक कोशिका या डेल्टा कोशिका? तो दोस्तों आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा दोस्तों बीटा कोशिका। तो बीटा कोशिका आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी आप याद रखिए। इंसुलिन स्रावित होता है बीटा कोशिका से, तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। दोस्तों बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए दोस्तों, और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस वीडियो का बेनिफिट उठा पाए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्मोन है? इनवर्टेज या फिर एस्कॉर्बिक अम्ल, इंसुलिन या फिर आरएनए। तो राइट आंसर है आपका दोस्तों इंसुलिन। इंसुलिन एक हार्मोन है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल आपका राइट आंसर है। आरएनए का फुल फॉर्म है दोस्तों रिएक्ट है वो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी तथा बहिःस्रावी दोनों की तरह कार्य करती है? कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी तथा बहिःस्रावी दोनों की तरह कार्य करती है? अग्न्याशय, थायराइड, पीयूष या फिर यकृत। राइट आंसर है आपका दोस्तों अग्न्याशय आपका बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी कम इम्पोर्टेंट नहीं है आपका। रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अधिवृक्क, पीत पिंड, थाइमस या फिर आउटो। राइट आंसर आपका है अधिवृक्क, आपका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन सबसे इम्पोर्टेंट है दोस्तों, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है आपका? जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? क्वेश्चन को जरूर नोट करना। ऑप्शन है आपका एड्रिनल, पिट्यूटरी या फिर थायराइड या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एड्रेनल आपका बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर है। एड्रिनल आपका बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? एड्रिनल बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ से, कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? बिल्कुल यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है दोस्तों। ऑप्शन है आपका इंसुलिन, एड्रीनेलिन या फिर ऑक्सीटोसिन या फिर एस्ट्रोजन। तो दोस्तों आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा एड्रीनेलिन। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों, वो ऑप्शन बी। तो एड्रीनेलिन आपका राइट आंसर होगा दोस्तों। लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंसुलिन है एक प्रकार का, तो अभी हमने इसके बारे में पढ़ा है दोस्तों, तो आप बता सकते हैं इसका आंसर। तो ऑप्शन है आपका नमक, विटामिन, एंजाइम या फिर हार्मोन। तो इंसुलिन है दोस्तों एक प्रकार का hormone. Option D is right answer. Next question, last question है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है? एस्ट्रोजन, इंसुलिन, ऑक्सीजन या फिर एस्ट्रोजन। तो राइट आंसर है आपका दोस्तों एस्ट्रोजन, यहाँ पर स्त्रीलिंग हार्मोन है, तो याद रखिएगा ऑप्शन ए बिल्कुल आपका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन। उम्मीद है आपने सारे क्वेश्चनों को बहुत अच्छे से किए होंगे। तो 20 क्वेश्चनों में से आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दो, दोस्तों वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें दोस्तों। और अपनी तैयारी बहुत अच्छे से करते रहिए, आने वाले एग्ज़ाम में आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा दोस्तों। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।